तो क्या सच में अब थोर एमसीयू में मरने वाला है? क्योंकि अभी के टाइम पे रूमर काफी बड़े है कि कैंग जो है जल्द ही थोर को एमसीयू में मार देगा और उसके बाद हमें थोर का जो करेक्टर है वो दोबारा एमसीयू में नहीं देखने को मिलेगा। अब ऐसा रूमर क्यों निकल के आ रहा है, इसी चीज को आज हम डिस्कस करने वाले हैं। तो अगर आप लोग भी ये जानना चाहते हो तो इस वीडियो को एंड तक देखना। अगर आपको वीडियो में कुछ भी अच्छा लगे तो वीडियो को लाइक करके हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब कर लेना, ताकि आपको फ्यूचर में ऐसी और भी अमेजिंग वीडियो देखने को मिलते रहे। तो जल्दी से वीडियो को स्टार्ट करते हैं। अब ये रूमर निकल के कहाँ से आया पहले उसके बारे में बात करते हैं। तो देखो गाइस, जो एक्टर कैंग को प्ले करने वाले एमसीयू में, उन्होंने थोड़े टाइम पहले ये बात बोली थी कि वो थोर के साथ एक बैटल चाहते हैं एमसीयू में, और उसके बाद फैंस भी डिमांड करने लगे कि हमें एमसीयू में थोर वर्सेस कैंग की एक बैटल देखने को मिलनी चाहिए, जो कि काफी यूनिक बैटल होगी। और इसी चीज के बाद हमें देखने को मिला एंटमैन थ्री का एक और ट्रेलर, जहां पे हमें पता लगता है कि कैंग जो एक डायलॉग बोलता है, जिसके थ्रू हमें पता लगता है कि कैंग ये बात बोलता है एंटमैन को कि मैंने तुम्हें पहले भी मारा है, तुम्हारे पास हैमर था। और ये सुन के एंटमैन बोलता है कि क्या तुम थोर की बात कर रहे हो। और इस चीज से ये साबित हो जाता है कि फ्यूचर में हमें ये चीज देखने को मिलेगी कि कैंग जो किसी अलग यूनिवर्स में थोर को मार चुका है और बैटल इनकी आपस में हो चुकी है। हो सकता है कि फ्यूचर में हमें इसकी कोई क्लिप देखने को मिल जाए या फिर मेन यूनिवर्स का जो थोर है उसकी भी बैटल हमें कैंग के साथ देखने को मिल सकती है। तो क्या कैंग ने जैसे थोर को अलग यूनिवर्स में किल कर दिया है, क्या वो कैंग द्वारा से थोर को इस यूनिवर्स में मार पाएगा या फिर नहीं? तो एंटमैन थ्री का वो ट्रेलर और ये डायलॉग कि मैंने तुम्हें अलग यूनिवर्स में मार दिया था और कैंग के सामने एंटमैन का ये बोलना क्या तुम थोर की बात कर रहे हो, और इससे ये हिंट मिल जाता है कि फ्यूचर में हमें KANG vs THOR की बैटल देखने को मिलेगी और उस बैटल में कोई एक बंदा जरूर मरेगा। तो आप लोग अंदाजा लगा सकते हो कि यहाँ पे या तो फ्यूचर में थोर की डेथ हमें देखने को मिल सकती है या फिर कैंग जो है अलग यूनिवर्स में तो थोर को मारने में सक्सेसफुल हो पाया था, लेकिन इस यूनिवर्स में वो ऐसा ना कर पाए। तो गाइस, अगर आपको इस वीडियो में कुछ भी अच्छा लगा है तो वीडियो को लाइक करके हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब कर लेना, ताकि आपको फ्यूचर में ऐसी और भी अमेजिंग वीडियोस देखने को मिलते रहें। मैं मिलूंगा आपसे हमारी अगली वीडियो में, तब तक के लिए आप लोग पहले अपलोड की गई सारी वीडियोस देख लेना, वो काफी ज्यादा औसम है, एक बार चेकआउट कर लेना।